बारती एक किसान संग के बेनर तले प्रदेश भर में आजुद किया गया धर्ना प्रदेशन इस प्रदेशन में किसान संग गटन की मांग है कि किसानों को उसका पैसा लावत के अधार पर दिया जाना चाहिए और यदि ववास्ता नहीं की जा रही तो एक निश्चेत रासी सायता रासी के रूप में किसानों को दी जाए साथी बिजली की समस्या को लेकर भी सभी किसानों में रोज देखने को मिला वहीं स्मोक के पर किसान संगने कलेक्टर को ग्यापन देने के लिए करीब एक गंटा इंतिजार करना पड़ा वहीं किसान इस बात को लेकर भी नाराज थे कि किस तरह से अनदाता अपने सारे काम छोड़कर आता है और जिलाद इसके पास इतना समय नहीं कि वह अनदाताओं के लिए थोड़ा भी समय निकाल पाएं किसान संग ने आज अपना धरना प्रदेशन एवं ग्यापन का कारिक्रम रखा है और यह पूरे मज़ प्रदेशी नहीं पूरे भारत के अंदर चल गया है राश्ट प्रदेशी अभी हमारे सभी अध्यच मोदय बगरत सभी लोग यहां पर ग्यापन लेके आए हैं करीब आदा गंटेयां बैठे हुए हो गया है जो अंदाता अंद का उत्पादन करता है और खेत से खलियां तक फसल को पहुचा आता है जिसके अन्ड से उत्पन होकर जो रोटियां बनती है और जो व्यक्ति खाकर बड़ा होता है प्रसासने कदिकारी बनता है आज बही प्रसासने कदिकारी ने इन किसान बंदों को हम सब को भूल दिया कि इंतियार करो, एक घंटे बाद आकर कि हम ग्यापमन लेंगे, तो आप क्या करें महोच दूर किसान है चेतो का पानी छोड़ कर आया है एक घंटे बड़े शाप कट्र साप इंतियार करेंगा, जब आईगे किसानों की समस्या का इस्ताइश समाधन नहीं है इसलिए भार्ति किसान संग मांग करता है कि हर किसान को एक हेक्टर पे 20,000 रुपे लागत पे अनुदान जब तक आप लागत पे लापकारी मून नहीं दे सकती लागत के आदा पे जब तक लागत पे अनुदान नहीं तो खिसान को समानता काजिकार मिलेगा सब खिसानों को बराबर बराबर मिल जाएगा तो आप लोग ग्यापन किससे ने आये करीब कितनी देर हो चुकी है और अरपने अंदर बढ़ा दिया अंदर कलेक्टर साब को बता दिया उन्होंने बता है एक घंते बाद हम क्या पंढ़ने कलेक्टर साब तो जब से आप लोग तरी वेक हैं। अहां जब से एही पर बैड़े हैं आदा गंटा हम इंतिजार करेंगे, आद घंटे और इंतिजार करेंगे, और क्या करेंगे? अब कॉंग्रेस की सरकार है, तो कॉंग्रेस की सरकार उप्यों नहीं है? इंतिजार के अलाब और क्या कर सकता?